Hello everyone, good morning and welcome back. Here is the shop. So D, we are going to rule vowels. D, we are going to rule vowels. I know A or I. आज हम लोग क्या पढ़ने चारें? भावल के बार में पढ़ने चारें और हम लोग यहां पे और एको सिखने हो की A or I. यह A or N आज हम पी यूज क्या जाता है और कैसे यूज क्या जाता है उसके बार में हम लोगाज पढ़ेंगे. So as you all know that there are how many letters in the alphabet? There are 26 letters in the alphabet. There are 26 letters in the alphabet. And these are A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, Z, W, X, Y, and Z. So what we have to do? We have to select from this letters Vhavos. हम दो क्या करना है? यहां से Vhavos करना है, चूज करना है. और Vhavos किसे होते है? Five Vhavos होते हैं. Five Vhavos होते हैं. Five Vhavos होते हैं. अपी में धावर धावर छूज करें देने से. Okay? So अपकी धावर यहां पे है. A, उसके बदाते हैं आपकी E, I, O, और U. अब जहां पिए जो जो येटर में मैं सर्क्रों की हूँ, राउंड ही हूँ, यह जितने भी राउंड है, A, E, R, E, O, U, जितने भी सर्क्रों कावा है, वो सनक्या है आपकी, झावेश से. क्या है आपकी? फावर से कॉंकोर्सी है? कॉंकोर्सी है आपकी कॉंकोर्सी है? A E I O U यह आपकी क्या है? फावर है A, E, I, O, U आपकी उसको क्या कोजे हैं फावर? I am except bhagal, all are consonant यह जिनने भी सरकर है A, E, R, E, O, U इन पांचों को छोटे हैं बापी, जिनने बापी हैं यह आपकी उसको क्या कोजे है? consonant होते हैं आपकी सब्की एडेसिट हम भार को क्या करते हैं कि एडेस करते हैं जियाए five bhagals होते हैं कितने bhagals होते हैं? there are five bhagals in the song okay now already I understood so आपको bhagals को अभी age करते हैं यहाँ से और बाकी bhagals को क्यों कि इतने भी बची हैं यहाँ पर उसको क्या कोते हैं? consonant होते हैं क्या कोते है? okay consonant तो कोसी है? A आपकी इडेस करते हैं A bhagals होते हैं और A को क्या करते है? B C D F G H J K L M N P Q R S C D W X X Y & Z okay so A E I O U हम अभी यहाँ से age करने हैं so accent is bhagal, order, call, consonant so हम अभी यह सिखेगे A E I O U हम अभी कहाँ पर कैसी इस करते हैं? क्या में इस करते हैं? यहाँ हम आपकी इस करते हैं? और यह चीज़ आपको बताऊं है यहाँ पर okay why do we call these letters vals? okay why do we call that vals? हम नों उसको A E I O O U को इसमें खावर होते हैं? क्योंकि जब हम उसको प्रानाश करते हैं? प्रानाश करते हैं? हम नों को A E I O U को आपको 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 आ सब्सक्राइब के 5 वर्प्स है, A, N, D, R, U, M, DRUM, E, W, G, T, R, W, E, T, O, F, O, X, Q, E, Y, Q हम लोगो अरी जात सिन्यां के A, N, A से व्यूस करते हैं इसका भी हम लोगो भी जात सिखेंगे Okay, so, before using, I want to say one thing that, N, V, O, S, O We have to focus first letter of word हमने बत्या काना है, कुछ भी word ही रहते हैं वो word का first limit के रहते हैं Basically, A, N, D, R And the first letter क्या है? A क्या है A Now we will check whether it is vowel or consonant हम तो देखते हैं इस कोपर सांच पे A है B से स्टाट वा है A is not A Okay, so, हम लोगे रहते हैं रहते हैं रहते हैं So, हम तो क्या हो यहां पे A, E, I, O, U तो यहां पे हम तो क्या हो आई? A और A यहां पी है और यह A क्या है? जावल से तो A क्या होगी आपकी? जावल So, before follow what we use? A, M, N A, M, N Okay, यह हम लोग जहां के जो भी वोट का first letter वावल होता है तो वहां पे रहते हैं A, M, N और अगर first letter consonant रहते है अगर कुस्ती वोट का first letter पे D होता है C होता है D, P, Z, कुछ भी होता है तो वहां पे रहते हैं A तो A, M, T, AND का first letter क्या है? A और A क्या है? भावल है क्या है? भावल है इसमें हम लोग रहते हैं उसके वावल के क्या यूज़ करेंके? A, M, I, ANT A, M, ANT क्या यूज़ किया हम लोग? ANT ANT क्या पढ़े रहते हैं किसको? ANT ANT Our next word is D, R, U, M, Drum D, R, U, M, Drum D, R, U, M, Drum Okay So, let's focus The first letter of drum is our D Drum क्या है? D D Drum Starts with letter D और D क्या है? Consonant है? और भावल Very good D is Consonant हम लोग Okay लोग आम लोग भी चेक करेंके D क्या हम Is there a Is there D here? No A, E, I, O, U, D is the हम So, let's check in the Consonant There is Okay D is there in the Consonant So, B4 D अहाँ पर है So, what you'll do? Before Consonant 5-day say you Before Consonant We have to use A क्या इच करना है Consonant के कहने? A And our next is E double-cheek N Our next board is E double-cheek N So, what is the first letter of drum? E 1 C E for N E Is यहाँ मुंदा X हो जाता है So, Let's check Whether E is Consonant Or जावल हमनों E जावल में है Consonant में वो चेकर है Check Consonant में है E नहीं है कोज़ है जावल से देट करें A E I A E E कहां पर हमनुं पर बिला धावल में मिला, तो यह क्या रहे? फॉर्वल है, और धावल को पैसे हमें को क्या पिस्ता नहीं को रहे हो? A and I A and N and I And our next body is C, R, D, T 3 3 कोर्षे रपके कस्ता रहता है? D से D 4, 3 और इसका 3 का फोर्षे रपके क्या है? T है So now let us say, whether T is consonant or zhawe हमें क्या चेकरना है? यह लेटर फॉर्षे रावल को देना है कि T फावल रेकी consonant है अब यह T फावल होता है अब यह T फावल होता है तो हमें उसके A and A and कि करेंगी और अगर T consonant होगा अगर हमें क्या कि सावल के फॉर्षे रावल So let's say Is the T in thepower wedge? A-D, I-U There is not T So let's say in the consonants Okay There is Okay, here In the consonant You will find your T So in T, we will find our T So in T, we will find our T So, T is the consonant So, T is again consonant D is consonant So, before consonant What you want to use? A or an Good A Before consonant, if the first letter of word is consonant You have to use A in your time A And our next word is O-X O-X So first letter of O-X is O For O-X To O-X अभी आम्लोग एचे करें एजो इस O-N is consonant और फावल O-Consonant एगी फावल पहले आम्लोग करें कि O फावल A E I O-U So, already he thought of that O-Consonant O-X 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 Very good O-X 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 K K for T K for T So let's focus here whether K is functional or file आपने आपको यह देना कि यह आंपा first letter प्रका मिना K मिनां वी को first letter क्या है K से status आया है तो अभी आपको यह देने कि कि क्या प्रका है कि फावल है मैं क्या पोली हूँ? A-P-I-O-U यह ना प्रका है और इसको छोड़के लगए इतने पी डेटर्स दावनी है, उनको क्या कोते हैं, फॉस्टनाट कोते हैं आप लोग यह चेकर लेगे कि यह की फॉस्टनाट क्या है रहा हम लोगा के आप लोग भावेश में चेकरते हैं कि के देश्टी, A-G-I-O यहां में बस A-E-I-O, तो यह तुसमा आप लेगे, पॉस्टनाट की देखते हैं आप लोग यहां के लोग तो जब ली होगा, if it is not there, then it will be there, in the consonant so let's check, okay, so we found out that A is here, in the consonant so A is consonant, A is consonant, so before consonant, what did I say you, what do I have to use, A or N? if it is consonant, then they will use A, पॉस्टन की पाइणा में चापिस करते हैं, A okay, did you understand all? I hope all of you understood well so once again let me explain you, there are how many letters in the alphabet, there are 26 letters in the alphabet and from alphabet, there are 5 vowels, and how we have to use the vowel? A, okay, vowel, if the vowel, where we use, if any word, and the first letter of word is vowel, then that is A first letter of I, the first letter of word is vowel, then there we use A, A and I and the fourth letter of word is vowel, then there we use A and what do you mean? a, A andît, how you can use it? it's just V, how you call it word, when you use V and when you use VH, if the vowel is vowel , and the vowel is vowel and iters a vowel will love if you use A and A, A, and if you use A and A, you also have vowel, breedsankly auch by these language, which you use to A, A and N, and the vowel, you use L fossils in v suffratern, 80M, full Gospel क्या बते हैं? क्या भिश्कती है? ए पॉस्णेट पॉस्णेट पर तुमा पर के रगादे हैं और अगर धावे हुआ तुमा पर के लिए आश ओके So For your homework What you have to do? As I resonated विस्वाव प्यूस्टेड तुमा पहा पे एक लिए रगादे हैं यह क्यों हमार चो this is about your A or N A or N परल परताना है यूरी को बस्कताना तो यहां परें मोह को यांखि पर्स बत्र जेंके लार है ये के पर्स बत्र रैंया है डीस पर्स दत्र वो हाप बस्टप ये पर्स बत्र बत्र ये परसे लें वावर इनस पर यांखिन है A, E I O is N रेस तो इस को इस साइब, अकर यह भावर होगी तो यहाँ पिए पार है? A, N, I and if it is consonant, then you have to write your A. Okay, so for your homework it is enough. So, thank you and have a good day.